Dear students, welcome back. Yes, UGC NET जिसकी एग्जाम कल हुई है दिसंबर 2023 साइकिल की, और कल से मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो मेमोरी रिकॉल्ड क्वेश्चंस हैं वो अधिक से अधिक जुटा करके उसकी एनालिसिस करें और देखें कि किस टाइप का पेपर आया था। मैंने कल रात में भरसक कोशिश की लेकिन ये पॉसिबल नहीं हो पाया ह्यूमनली, तो आज मैं लेकर के आया हूँ। I hope कि मेरे दोनों तरह के स्टूडेंट जिन्होंने ये एग्जाम दिया है और जो नेक्स्ट में देने वाले हैं, not only that जो CUET PG या कोई भी अन्य एग्जाम दे रहे हैं, सेट, असिस्टेंट प्रोफेसर, सबको ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा because UGC NET एक मदर टाइप ऑफ एग्जाम है POLITICAL SCIENCE में। So let us begin UGC NET December 2023 cycle memory recall question. ध्यान दीजिएगा, ये एक्चुअल क्वेश्चन नहीं है, paper analysis, useful for all competitive exam. इससे पहले कि हम लोग क्वेश्चन आंसर का दौर करें शुरू, यदि आप CUET PG दे रहे हैं और यहाँ बहुत क्यूरियसली मैं आपको इनवाइट कर रहा हूँ, यदि आप जून की नेट UGC NET cycle में अपीयर होने का मन बना रहे हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इस बैच को। अब आप कहेंगे सर यदि मैं नेट दे रहा हूं तो आपके CUET PG बैच को क्यों ज्वाइन करूं? क्योंकि आप इस क्वेश्चन को देखेंगे और भी पिछले तो आप समझ जाएंगे कि अब दोनों एग्जाम में जो एनटीए लेती है कोई फर्क लेवल का नहीं है। ऑलमोस्ट 80% आप कह सकते हैं कि दोनों लगभग एक हैं। तो और दूसरा कारण यह है कि मैं कोई बैच अभी नियर फ्यूचर में, तो एक दो महीने शायद हो सकता है मैं UGC NET का शुरू ना कर पाऊं। तो यदि आप चाहते हैं एक एक ब्यूटीफुल जर्नी करें, आपको बहुत मजा आएगा इसमें। जो CUET PG के स्टूडेंट है वो भी बहुत इंटेलिजेंट हैं, उनके साथ मिलके, और कई जो है आ, मेरे ऐसे UGC NET के एस्पिरेंट हैं जिन्होंने CUET PG में ज्वाइन किया और उन्होंने नेट क्वालिफाई किया, JRF भी किया, तो आप भी उस जर्नी का पार्ट बन सकते हैं। यदि आप इस CUET PG batch को नेट के लिए भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पढ़ लीजिए इसमें क्या है, ये तो आपको बहुत चीज़ें इसमें लिखी हुई मिलेगी, लेकिन मोर मोर लेस सिंपल ये है कि ये एक मेरे गाइडेंस में एक test series and counselling batch है जिसमें आपको एक ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस मिलता है और आप प्रिपेयर होते हैं बेस्ट पॉसिबल वे में। यदि आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं एट नॉमिनल कॉस्ट तो अपना नेम, टेलीग्राम, मोबाइल नंबर, क्योंकि ये पूरा टेलीग्राम के चैनल पे है, प्राइवेट ग्रुप बना करके, तो वहाँ पे आप मेल कर सकते हैं POL SCIENCE HELP बिना किसी स्पेस के एट द रेट जी मेल। ये आपको अभी तक याद हो गया होगा, तो इस पर आप मेल करें, आगे आपको बताया जाएगा। और यदि आप बुक्स देख रहे हैं UGC NET के लिए तो ये book one of the most popular book है। यदि आप Objective POL SCIENCE देख रहे हैं, जैसे इस बार स्टूडेंट ने जो फील किया कि ये book became the most important resource for them for UGC NET में बोल रहा हूँ, जो कि मैंने लिखा था इसको पीजी एंट्रेंस टेस्ट के लिए, लेकिन जैसा मैंने बोला दोनों लगभग एक हो गए हैं। और यदि आप CUET PG दे रहे हैं तो आपके लिए स्पेसिफिक गाइड है ये दो, इसकी सबकी लिंक यहाँ दी गई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है।
आइए अब एक जनरल ऑब्जर्वेशन पेपर टू पे देखते हैं। पेपर टू जब मैं कहता हूँ तो पेपर वन मतलब aptitude test, paper two pol science domain. कल जो एग्जाम हुई है इलेवन दिसंबर को। जनरल ऑब्जर्वेशन क्या है स्टूडेंट का फीडबैक कि बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं क्रोनोलॉजिकली अरेंज करने पे थे, इवेंट को, थिंकर को, बुक्स को, ट्रीटीज को, मेनी मेनी अदर्स। तो ये एक मतलब जब आप पढ़ रहे हैं तो आपको ध्यान होना चाहिए कि क्या टाइमलाइन है। आप जब जॉन स्टुअर्ट मिल को पढ़ रहे हैं तो थोड़ा ये समझिए कि ये लॉक के बाद में आए हैं, क्या इनके कंटेम्प्रेरी जो हैं कार्ल मार्क्स थे, थोड़े से उससे पहले हो सकते हैं, उनके बाद कौन आए, उसके पहले कौन आए, ये सब चीज़ें, उनकी जो बुक्स भी जो है, किसी ऑथर की यदि आप बुक पढ़ते हैं तो उसकी क्रोनोलॉजी भी थोड़ा देखने की कोशिश कीजिए। इवेंट्स तो जरूर क्रोनोलॉजी देखिए, क्योटो प्रोटोकॉल पहले हुआ या Paris climate accord and like that, कौन सा कन्वेंशन, क्या अंटार्कटिका जो एग्रीमेंट है, ट्रीटी है, वो पहले हुआ है, या ह्यूमन क्लाइमेट पे जो पहली, ह्यूमन एनवायरनमेंट पे जो पहली जो बैठक हुई है यूनाइटेड नेशन की, वो कॉन्फ्रेंस जिसको स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस कहते हैं, वो हुई है, लाइक that. इस तरह की क्रोनोलॉजी हमेशा ब्रेन में रखिए यदि आपको UGC NET में अच्छा करना है, फॉर that matter किसी भी POLITICAL SCIENCE ऑब्जेक्टिव एग्जाम में करना है। Then दूसरा ऑब्जर्वेशन ये है कि बहुत ज़्यादा मैचिंग टाइप के क्वेश्चन थे। आपको पता है ना, चार यहाँ रहते हैं, वन टू थ्री फोर, और यहाँ मैच करने के लिए होते हैं। ये बहुत आसान था। कई स्टूडेंट ने कहना है कि सर सबसे ज़्यादा आसान था क्योंकि एक मैच करने से ही जो है वो मिल जाता था। जैसे कि रजनी कोठारी, उन्होंने बुक लिखा है कास्ट इन पॉलिटिक्स, और उसके बाद आपको जानना भी नहीं है तीन और ऑथर ने क्या बुक लिखा है, एक से मैच हो जाता है। सो ये आपका काफ़ी इजी क्वेश्चन था। Then बहुत कम क्वेश्चन थे POLITICAL THEORY से, वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट से और कंपेरेटिव पॉलिटिक्स से, और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन थे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से, इंटरनेशनल रिलेशन से, जिसमें क्विज टाइप के क्वेश्चन ज़्यादा थे, इंडियन पॉलिटी से, इंडियन पॉलिटिकल थॉट से। More question on facts and information than on concept. ये कॉन्सेप्चुअल नहीं था। यहाँ पे एनटीए थोड़ा uh, जो है ना वो एक तरह से बदलते रह रहा है, अपना रंग बदल रहा है और सेटल नहीं हुआ है किस लेवल पे इसको क्वेश्चन पूछना है नेट का। मैं तीन चार साइकिल को बहुत क्लोजली यदि फॉलो, मैंने तो पूरे साइकिल को देखा है, लेकिन चार साइकिल को देखें तो सबसे अच्छा क्वेश्चन उन्होंने फरवरी मार्च में, जो मार्च में नेट की जो हुई थी एक डिलेड साइकिल, उसमें उन्होंने पूछा। जून में आते आते जून की साइकिल एकदम अर्बिट थी और बिल्कुल वो एक्सपेक्टेड नहीं था कि उस टाइप का पूछेंगे। उससे क्या हुआ, कट ऑफ बहुत लो चले गए। फिर इनकी कोई काउंसिल बैठी होगी, उन्होंने कहा होगा ये कैसे इतना आप टफ टफ आपने क्यों पूछ दिया, उससे तो कोई फायदा नहीं हुआ, बहुत लो चली गई कट ऑफ। तो इस बार उन्होंने कुछ थोड़ा ईजी पूछने की कोशिश की है, लेकिन बहुत फैक्चुअल बना दिया है, कॉन्सेप्चुअल खत्म कर दिया है। ये भी कोई बहुत अच्छी बात नहीं होती है। आपको एक अच्छा फील नहीं होता है कि आपने इतना सारा पढ़ा लेकिन आपको पूछ रहे हैं कि ये इवेंट कब हुआ, ये थिंकर कब जन्म लिया, तो इसके इसके लाइफ साइकिल। अब अरविंदो से पूछ रहे हैं कि वो कब इंग्लैंड गए, उसको अरेंज कीजिए, कब उन्होंने आईसीएस किया। अरविंदो के थॉट से ना पूछ के उनकी बायोग्राफी पूछ रहे हैं, ये अच्छा फीलिंग नहीं देता है।
लेवल जो है मॉडरेट था, कुछ लोगों को ये चूंकि बहुत फैक्चुअल था तो उसके चलते डिफिकल्ट लगा होगा, लेकिन अधिकतर लोगों को इजी टू मॉडरेट लगा है। बहुत कम क्वेश्चन जो है एक्सट्रीमली डिफिकल्ट या ऑर्बिट कह सकते हैं, ऑर्बिट नहीं ऑर्बिट, ऑर्बिट कह सकते हैं, सेवन टू एट क्वेश्चन। अब चलिए हम लोग जो है, मैं कितने क्वेश्चन रिकॉल मेरे स्टूडेंट ने किया है। पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद जो भी स्टूडेंट ने किया है, उसमें से एक ने जो है स्पेशल गिफ्ट जीता है, जिन्होंने ये करीब 65 क्वेश्चन रिकॉल किया जैसा मैंने प्रॉमिस किया था, और कुछ लोगों ने 40 तक किया है, किसी ने 30, किसी ने 25 ऐसे किया है। सबको मिला करके 86, सॉरी 86, 85 आउट ऑफ 90, my God, लगभग सभी क्वेश्चन रिकॉल कर लिए गए हैं, क्योंकि दो जो हैं वो तो पैसेज टाइप के थे जिसमें कि 10 थे, तो मैक्सिमम आप 90 क्वेश्चन रिकॉल कर सकते हो, उसमें से 80 से अधिक जो है रिकॉल कर लिए गए हैं। तो कितना, शायद 81, 82, 85 तक कुछ है। Let us see. Okay, first question यहाँ पे देखिए, जो मैं सीक्वेंस दे रहा हूँ उसका कोई मीनिंग नहीं है, पहले समझ लीजिए ये ऐसे ही मैंने जैसे जैसे स्टूडेंट ने दिया है वैसे मैंने लिख दिया है, ये कोई थीम वाइज भी नहीं है। दूसरा, इसमें पूरे क्वेश्चन नहीं है, ये भी ध्यान रखिए, इसमें मैं डिस्क्लेमर दे रहा हूँ, क्वेश्चन एकदम गलत हो सकते हैं क्योंकि मेमोरी रिकॉल्ड हैं, उसके लैंग्वेज अलग हो सकते हैं, बहुत में ऑप्शन है ही नहीं क्योंकि ऑप्शन रिकॉल नहीं कर पाए हैं, तो इन सब लिमिटेशन के साथ समझने की कोशिश करें। और कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन मैंने दिया है कि आगे आपको एग्जाम में फायदा हो। First question is coming, who relates with syncretism? ये एकदम बहुत आसान क्वेश्चन है। सिंक्रेटिज्म क्या होती है? मतलब आप उसको सिंथेसिस भी कर सकते हैं, उसका थॉट में जहां के हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, मतलब आ, आप उसको ये नहीं कह सकते कि ये हिंदू पॉलिटिकल थॉट है, मुस्लिम पॉलिटिकल थॉट है। इस टाइप की गंगा जमुना तहजीबी वाले जो political thinker Indian political thought में हुए, नानक एंड कबीर उसमें बहुत फेमस हैं, उसमें से कबीर यहाँ पे ऑप्शन है तो यहाँ पे है। आपको पता है कि कबीर जो है वो मुस्लिम थे, मतलब धर्म से, और वो हिंदू और मुस्लिम दोनों पे कटाक्ष करते हैं, इकोनोक्लास्ट हैं, मतलब सामाजिक जो कुरीतियां हैं उसको पूरी तरह से नकारते हैं। इसके अलावा वो सिखों में भी बहुत प्रचलित हैं, प्रसिद्ध हैं और मान्य हैं, क्योंकि आदि ग्रंथ जो है जो सिखों के उसमें उनके जो हैं वचन जो हैं कबीर के उसमें दिखते हैं। तो हिंदू, मुस्लिम, ईसाई सभी अपने को अपना मानते हैं। तो सिंक्रेटिज्म के इससे अच्छे प्रतीक क्या हो सकते हैं? वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, आप यहाँ इजी कह सकते हैं। India does Malacca Strait exercise with which country? अब ये क्वेश्चन इजी के बाद आपको एक जो है टफ क्वेश्चन है, डिफिकल्ट क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे देखिए प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की मैंने जो है नेट से दिया है, तो ये कंट्री इंडोनेशिया है और इस पर आप पढ़ सकते हैं। यहाँ आपको क्या क्यू दी जा रही है कि इंडिया जितने भी ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज करता है, लाइक मालाबार करता है, मित्र शक्ति करता है, शक्ति करता है, गरुड़ा करता है, गरुड़ा शक्ति करता है, धर्मा गार्जियन करता है, मेनी अदर, वो सब मैंने कई जगह दिया है, वो सबको याद कर लीजिए। और मलक्का स्ट्रेट एक्सरसाइज जो है वो इंडोनेशिया के साथ करता है। यहाँ पे ये भी आपको ध्यान देना चाहिए कि मलक्का स्ट्रेट एक्सरसाइज कई कंट्री आपस में करते हैं, Malaysia, Indonesia, Singapore and all.
अब यहाँ पर देखिए क्रोनोलॉजिकली आ गया, chronologically arrange the World Bank president. अब इस तरह के क्वेश्चन तो बहुत अच्छे हैं नहीं, मैंने मुझे नहीं पता क्या ऑप्शन थे, लेकिन मैंने जो पिछले चार जो प्रेसिडेंट हुए हैं, अभी अजय बंगा हैं भारत के, तो इनको मैंने यहाँ दे दिया है। आप इस तरीके से ये सब क्वेश्चन डिफिकल्ट है, चलिए इसको भी डिफिकल्ट कहेंगे, इसको भी डिफिकल्ट कहेंगे, बहुत डिफिकल्ट है। इंडिया चाइना रिलेशन से कुछ क्वेश्चन था, किस टाइप का था स्टूडेंट। ए, एक क्वेश्चन तो वो कहते हैं कि which year Manmohan Singh visited China, ये था, तो इन्होंने 2008 और 2013 दोनों में विजिट किया था, शायद उसमें से एक ही ईयर था 2008 था, तो ये बोथ ए एंड डी हो जाएगा। लेकिन यहाँ मैंने सब दे दिया है, शायद मैच वैच करने को होगा। नेहरू जी उन्नीस सौ चौवन में जाते हैं, उन्नीस सौ साठ में भी जाते हैं, कई बार जाते हैं उस बीच में। राजीव गांधी नाइनटीन एटी एट में जाते हैं, नरसिम्हा राव नाइनटीन एटी थ्री में, अटल बिहारी वाजपेयी जी दो हज़ार तीन और मनमोहन सिंह साहब मैंने बताया दो बार दो हज़ार आठ और दो हज़ार तेरह, और नरेंद्र मोदी तीन बार यहाँ दिखता है, तो इसको याद कर लीजिए। ये सब क्वेश्चन जो है मॉडरेट लेवल का है। Indian vice president who became president, ये सब मॉडरेट लेवल का है, थोड़ा याद करना पड़ेगा। उसमें से कुछ थे जो नहीं बन पाए हैं, शायद वो लिखे हुए थे, तो आप इन, इनके अलावा कोई भी होगा तो आप उसको देख सकते हैं। आ, ये सब जो है मैं यहाँ नाम नहीं पढ़ रहा हूँ, ये सब ऐसे वाइस प्रेसिडेंट है जो प्रेसिडेंट बाद में बने हैं। अनार्किज्म डायरेक्टली रिलेट्स विथ, अब ये फिलोसॉफिकल अनार्किज्म था या अनार्किज्म, ये थोड़ा सा है क्योंकि एक जगह फिलोसॉफिकल भी बाद में आता है। तो एनार्किज्म जो है या इवन फिलोसॉफिकल एनार्किज्म जो गांधी जी अपने को मानते थे, वो जनरली जो इस्टेब्लिश्ड अथॉरिटी होता है, खास करके हिरार्किकल अथॉरिटी या जो कोअर्सिव, जो ताकत के बेसिस उसको नकारते हैं। वो ह्यूमन के अच्छे नेचर को बैंक करते हैं, म्यूचुअलिज्म के आपस में एक दूसरे का हाथ पकड़ के हम बिना किसी हिरार्किकल एंड कोअर्सिव अथॉरिटी के रह सकते हैं। ऐसे में स्टेट जो है एनार्किस्ट लोगों के लिए एक अननेसेसरी इविल जैसा है। यदि आप ये जानते हैं तो ये क्वेश्चन आपको बन जाता है। Which country nation is not one, तो ये इजी क्वेश्चन मैं कहूंगा। Which country nation is not one of the Asian tiger, very easy question. Asian tiger सबको याद हो जाना चाहिए, मैंने कई बार कहा है, Hong Kong, Singapore, South Korea, Myanmar बिल्कुल नहीं है, ताइवान, तो म्यांमार ऑड वन आउट है, Burma. Which is which is the eligibility criteria to become governor, ये भी आसान क्वेश्चन है। कॉन्स्टिट्यूशन एक सौ सत्तावन आर्टिकल में सिंपली लिखा हुआ है कि no person shall be eligible for appointment of governor unless he is a citizen of India and has completed the age of thirty five years. बस दो ही है इसमें। यहाँ एज इन्होंने पच्चीस साल लिख दिया था तो ये भी गलत है, छः साल का टर्म नहीं है। रेजिग्नेशन ये प्रेसिडेंट को देता है, इसका कोई टेनियर नहीं है, ये प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट के टाइम तक रहता है, अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा होता है, तो केवल एक ही सही है, सिटीजन ऑफ इंडिया इन पैंतीस साल। अब किस टाइप से फॉर्म था आप मुझे नहीं पता, लेकिन ये क्वेश्चन आई थी, easy question.
Who called Kabir मुक्ति दूत, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि who called whom, लेकिन आप गेस कर सकते हैं क्योंकि मुक्ति दूत ये बंगाली टाइप का टाइटल है और उसमें टैगोर जो है वो आए हैं ऑप्शन में, तो टैगोर आप मार्क कर सकते हैं। Who wrote capitalism socialism democracy, ये इजी क्वेश्चन है क्योंकि ये इतना फेमस बुक है जोसेफ शुम्पीटर का कि इसको कोई भूल नहीं सकता। POLITICAL SCIENCE मैंने कितनी बार कहा, इस बुक में वो एक बहुत मजेदार सा डेफिनेशन देते हैं डेमोक्रेसी का, जिसमें वो कहते हैं कि डेमोक्रेसी ऐसा कुछ नहीं है कि जो अब्राहम लिंकन कहते हैं कि it's the rule of people by the people for the people of the people, कुछ ऐसा नहीं है। डेमोक्रेसी एक सिंपल एक पॉलिटिकल मेथड है जिसके थ्रू आप इलीट रूलर्स को चुनते हैं, मतलब एक्स इलीट को वाई इलीट के बदले आप चुनते हैं एक पीरियोडिक इलेक्शन से। तो इस तरह का जो इलिटिस्ट व्यू जो डेमोक्रेसी का देते हैं वो इसी बुक से आती है, capitalism socialism democracy, Joseph Schumpeter. ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, विच इज मैच्ड करेक्टली। अब यहाँ चौथा लोग नहीं कर पाए, लेकिन एक से चूंकि मैच हो गया इसलिए सब भूल गए हैं। Rajni Kothari caste in politics, Maurice John bargaining federalism, शायद उनकी बुक थी यहाँ पे मैं government and parliament in India करके कुछ होगा। Atul Kohli crisis of governability democracy and discontent करके उनकी बुक है, उसका सेकेंड टाइटल ये है। तो अब चूंकि ये आपको एक से ही मैच हो गई तो कौन याद रखता है, easy question. Which is incorrect about the public account committee, शायद इस टाइप की थी पब्लिक अकाउंट कमेटी और एस्टिमेट कमेटी से अलग अलग दो क्वेश्चन थे। तो यहाँ पे देखिए मैंने बहुत कुछ दे दिया आपके नॉलेज के लिए। पब्लिक अकाउंट कमेटी जो है सबसे पुरानी पार्लियामेंट्री कमेटी 1921 में बनती है। इसका मेन काम क्या होता है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट जो पहले प्रेसिडेंट को सबमिट होती है वो पार्लियामेंट में रखी जाती है थ्रू पब्लिक अकाउंट कमेटी। पहले पब्लिक अकाउंट कमेटी उस रिपोर्ट को रिसीव करता है, एनुअल रिपोर्ट को, उसको स्क्रूटनाइज करता है और उसमें कोई चीज़ ऐसी पाता है तो उसको पार्लियामेंट को बताता है, उसमें बहस होती है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है, एक तरह का वॉचडॉग कमेटी। इसमें 22 मेंबर होते हैं, 15 लोकसभा से, 7 राज्यसभा से। इसके मेंबर री इलेक्ट हो सकते हैं। सभी मेंबर का टेन्योर एक साल का होता है और वो जो सेलेक्ट किए जाते हैं या इलेक्ट किए जाते हैं proportional representation through single transferable vote system से, और लोकसभा स्पीकर जो है उसके चेयरपर्सन को चुनते हैं और एज ए कन्वेंशन इनके चेयरपर्सन जो होते हैं वो अपोजिशन पार्टी से लिए जाते हैं। अब इसमें से कुछ होगा जो कि गलत होगा, जैसे कि सभी मेंबर इसके लोकसभा के हैं, इस टाइप का होगा तो वो गलत हो जाएगा, या होगा कि उसके मेंबर रीइलेक्ट नहीं हो सकते, जैसे यहाँ लिखा गया है तो ये रॉन्ग है, इसलिए ये सही आंसर हो जाता है। Who launched self respect movement, ये सब बिल्कुल लड्डू क्वेश्चन है। ईवी रामास्वामी नायकर जिनको हम लोग पेरियार कहते हैं। Whose theory of justice is called entitlement theory, again दूसरा लड्डू क्वेश्चन है, इजी इजी रॉबर्ट नॉजिक, जो मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं। Which of the following not part of concurrent list, ये मैंने तो कई बार गेस किया था कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाने चाहिए, मैंने अपने ग्रुप में करवाया भी था। तो इसमें जो है मार्केट एंड फेयर तो स्टेट लिस्ट में आती है, बाकी ये सब जो है तो एक नज़र जरूर आपको विकीपीडिया पे बहुत अच्छे से दिया हुआ है, state list, union list and concurrent list, उसको जरूर देख जाइए, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक नज़र देख जाइए कि तीनों लिस्ट में क्या है, आपको एक हेल्प हो जाएगा। ये सब मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन है।
In 1887 who wrote the study of administration, ये सब लड्डू इजी क्वेश्चन है, आपको ईयर भी दे दिया तो आप भूल ही नहीं सकते हैं, वुडरो विल्सन। और उसी के साथ जो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ाई की शुरुआत अमेरिका में होती है। फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, ये सब एकदम लड्डू क्वेश्चन है, Taylor. Which is not matched correctly, इसमें मैंने तो यहाँ पे थॉट दिया है, लेकिन मुझे बाद में स्टूडेंट ने बताया कि इसमें तो थिंकर्स का नेम था, like human relation Elton Mayo, decision making Herbert Simon, classical theory Taylor, Whewell, Gulick, Urwick, Fayol and all, ecological theory Fredericks, इस टाइप का था। वैसे मैंने यहाँ पे मैच किया है आ, कुछ थॉट से जिसमें ये गलत है, क्लोज नहीं, इसको जस्ट ओपन कर लीजिए। इकोलॉजिकल जो अप्रोच होती है उसमें ऑर्गेनाइजेशन, मान लीजिए ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, ट्रायंगल से मैं दिखा रहा हूँ, ये इसका लार्जर इन्वायरमेंट है। तो लार्जर इन्वायरमेंट और ऑर्गेनाइजेशन के बीच में लगातार जो है मैटर एनर्जी ट्रांसमिट होते रहता है, मतलब इसकी बाउंड्री होती है जो पोरस, ये अपने इन्वायरमेंट से लगातार जुड़ा रहता है, इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है, तभी उससे जो है वो चल पाता है। इस this is the approach of ecological theory. Which article gives power to state to make laws related to election? तो ये थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है। मैं हमेशा कहता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन का पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए, उसमें जितने आर्टिकल शुरू में ही दिए हुए हैं, करीब 400 आर्टिकल, उसको एक नज़र पढ़ जाइए, एक घंटे से अधिक टाइम नहीं लगेगा, और 50 आर्टिकल को डिटेल में देख जाइए। तो इस तरह से आप करते हैं तो आप देखेंगे कि आर्टिकल 328 पे आप अटक जाएंगे, जो कहता है power of legislature of a state to make provisions with respect to election to such legislature. तो ये यही क्वेश्चन आपको पूछ दिया गया। यहाँ पे जो है खासा इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 324 भी, जो इलेक्शन कमीशन के बारे में कहता है कि उसकी क्या पावर है। 325 भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, जो आपको इक्वालिटी देता है इलेक्टोरल रोल में, कि जो आप वोटिंग के लिए जो इलेक्टोरल रोल बनता है उसमें किसी भी तरह पे स्टेट डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती। और आर्टिकल 326 आपको वोटिंग राइट देता है in the form of adult suffrage. Chronology of committee पूछा गया था, अगेन क्रोनोलॉजी पे एक और क्वेश्चन, तो फर्स्ट एआरसी 1966 मैंने दे दिया। सांथानाम कमेटी 1962-63 जिसके बेसिस पे सीवीसी का गठन होता है, विजिलेंस कमीशन का इंडिया में। गोरवाला कमेटी जो है पहली कमेटी थी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पे नेहरू जी के टाइम में, मैंने इसके बारे में यहाँ दिया है, पढ़ लीजिएगा 1951। और वोरा कमेटी जो है 1993 में जो नेक्सस है क्रिमिनल और पॉलिटिशियंस का, उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए 1993 में बनी थी। Which principle not given by Lohia, इस तरह क्वेश्चन पूछा गया था, उन्होंने फोर पिलर्ड स्टेट दिया है। पार्टीलेस डेमोक्रेसी इन्होंने नहीं दिया, इसलिए यही सही आंसर है। सप्त क्रांति का कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया, और इन्होंने जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी का भी कॉन्सेप्ट दिया था, जो इंग्लिश में यहाँ लिखा गया है।
22 नंबर क्वेश्चन देखिए, औरबिंदोज लाइफ के इवेंट को क्रोनोलॉजी में सजाने दिया गया था। सबसे पहले वो इंग्लैंड जाते हैं पढ़ने के लिए, फिर वो आईसीएस क्लियर करते हैं, फिर कांग्रेस पार्टी को 1906 में ज्वाइन करते हैं बॉम्बे में और अगले साल वो अरेस्ट होते हैं। ये सब क्वेश्चन बहुत अच्छा नहीं है, इसको आप डिफिकल्ट रख सकते हैं। When did UNFCCC, United Nation Framework Convention on Climate Change, उसकी जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी होती है वो कोपेनहेगन में कब हुई थी? ये सब आसान क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, इजी टू मॉडरेट है। ये कॉप 15 जो है 2009 में वो कोपेनहेगन में होती है। तो यहाँ क्यों ना ये जान लीजिए कि कॉप 3 जो है, थर्ड जो conference of party, conference of party किसको कहते हैं मैंने कई बार बताया है। United Nation Framework Convention on Climate Change adopt किया गया था 1992 रियो समिट के बाद। उस फ्रेमवर्क कन्वेंशन को जो भी साइन करते हैं उसको पार्टी कहा गया। क्यों नेशन नहीं कहा गया? क्योंकि इसमें नेशन के अलावा और भी तरह के पार्टी होंगे जो स्टेट या नेशन नहीं होंगे, लाइक यूरोपियन यूनियन है, कोई non governmental organisation like that, तो वो पार्टी कहा गया। उन पार्टीज की जो एनुअल मीटिंग होती है जिसमें क्लाइमेट चेंज पर चर्चा होती है, उस पर क्या एक्शन लिया जाए मिटिगेट एंड एडॉप्टेशन का, उसको जो है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कहते हैं। अभी तक 28 जो है हो चुकी है, 28वां जो है दुबई में चल रहा है ऑलरेडी, अभी आज शायद खत्म होने वाला है, इस पर फाइनल ड्राफ्ट आएगा। तो उसमें जो तीसरी जो थी आफ्टर 1992 उसको क्योटो प्रोटोकॉल कहते हैं, जो पहली ऐसी सीओपी थी जिसमें कि लीगली बाइंडिंग टारगेट जो है डेवलप्ड कंट्री को दिया गया था फॉसिल फ्यूल इमिशन को कम करने का। कॉप 21 भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, जिसको पेरिस क्लाइमेट एकॉर्ड कहते हैं। 2015 में ये हुई थी पेरिस में, जहां पे कि एनडीसी का कॉन्सेप्ट आया था, नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन, ये भी पूछा जाता है। Who gave eight types of balance of power international relation, ये क्वेश्चन डिफिकल्ट है लेकिन एक बार जान लीजिए तो आपको कभी भूलेंगे नहीं। अर्नस्ट हास ने दिया है और उन्होंने इस एट तरह का जो है बैलेंस ऑफ पावर को दर्शाया। आप पढ़ सकते हैं यहाँ थोड़े इसके बारे में और इस बुक में उन्होंने दिया है, आप चाहें तो नेट पे जाके पढ़ सकते हैं। Difficult but very good question. Again एक क्रोनोलॉजी का क्वेश्चन आ जाता है कि ये सब जो एकॉर्ड हुए थे, राजीव लोंगोवाल एकॉर्ड, ये जुलाई 1985 में होता है, और आनंद साहब रिजोल्यूशन जिसके बाद वहाँ पे पंजाब में उग्रवाद बढ़ता है उसके कुछ एक दशक के बाद, वो 1973 में आता है। असम एकॉर्ड जो है अगस्त में होती है। तो ये दोनों को अरेंज करना बड़ा डिफिकल्ट है। और मिजो एकॉर्ड जो है लालडेंगा के साथ 1986 में होता है। Public account committee which statement is true, शायद अगर मैं रिपीट कर रहा हूँ इसको तो all member are from Lok Sabha, ये तो गलत होगा। All member elected by ST भी सही है, मेंबर गेट री इलेक्टेड भी सही है।
पार्लियामेंट कमेटी के बारे में चूंकि एस्टिमेट कमेटी पे भी क्वेश्चन पूछा गया तो मैंने यहाँ पे कुछ और इंफॉर्मेशन दे दिया अपने ही गाइड से। Estimate committee is the largest parliamentary committee with 30 members. उनके सारे के सारे जो मेंबर होते हैं लोकसभा से चुने जाते हैं। पब्लिक एस्टिमेट कमेटी का जो रोल है वो यहाँ दिया गया है, scrutinising the functioning of government ministers and depart ministries and department in terms of expenditure and utilisation of fund. मतलब कितना आप एक्सपेंडिचर करते हो, वो सही ढंग से कर रहे हो कि नहीं, उसके लिए आप जो एस्टिमेट किस तरह से बनाते हो, उसका यूटिलाइजेशन कैसे करते हो, मतलब एक तरह का बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब फाइनेंसेस पे नजर। ये कैग के रिपोर्ट को एग्जामिन नहीं करती है, ये गलत था, ये ऑप्शन स्टूडेंट ने रिकॉल किया कैसा था इसलिए आसान था ये। Public Account Committee is the oldest parliamentary committee in India. Rules were framed for departmental related parliamentary committee in 1989. ये बहुत जगह पूछा जाता है, इसको रट लीजिए। Estimate committee has members only from Lok Sabha. 28 देखिए, true meaning of philosophical anarchism. एक जगह आपने एनार्किज्म देखा, ये भी हो सकता है दोनों क्वेश्चन एक ही हो या दो जगह इसको रिकॉल किया है स्टूडेंट ने। तो स्टेट शुड नॉट एग्जिस्ट लिखा था, state has no authority to exist, all state should exist in peace and harmony. तो मुझे लगता है कि स्टेट नॉट एग्जिस्ट, जो कि थोड़ा हार्ड स्टेटमेंट है, लेकिन वही सही है। फिलोसॉफिकल एनार्किज्म का जो मीनिंग होता है मैंने यहाँ पे दे दिया है, इसको पढ़ लीजिएगा, मैंने अभी एक्सप्लेन भी किया। गांधी जी खुद अपने को फिलोसॉफिकल एनार्किस्ट कहते थे। Who said that religion forms the basis of Manu's state and polity? ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, मैं नहीं खोज पाया, निजे एंड कुछ मिलता है, लेकिन उसमें कुछ इंडियन ऑथर का भी स्टूडेंट कह रहे थे कि चार इंडियन थिंकर का नेम था, कुछ समझ में नहीं आया कौन थे, तो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। Manu did not accept which method in diplomacy in statecraft. ये भी बहुत अच्छे से रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन इसमें विग्रह और सबॉर्डिनेट अलायंस की बात करते हैं। हॉस्टिलिटी भी कभी-कभी जो है वो रिक्वायर्ड होती है, वैसे वो पीस की बात ज़्यादा करते हैं मनु डिप्लोमेसी में, तो कॉन्ट्रैक्ट मुझे लगता है कि नहीं है, और मेरे कई स्टूडेंट का भी यही कहना है। डेमोक्रेटाइजेशन वेव जो है, जो इस बुक पे आधारित थी सैमुअल हंटिंगटन की third wave democratization in late twentieth century, ये मैंने कई बार अपने स्टूडेंट ने कहा था कि इसको जरूर याद कर लो, यदि उन्होंने देखा होगा, इसलिए मेरे स्टूडेंट तो इसमें मुस्कुराए होंगे। तो इसमें आपको एक क्रोनोलॉजी से जाना था। फर्स्ट वेव जो है ये देख लीजिए 1828 1926 में होती है, जिसमें बहुत सारे कंट्री यूरोप के और अमेरिका के डेमोक्रेसी बनते हैं। फिर एक रिवर्स वेव आती है हिटलर, मुसोलिनी और फासिज्म का, जिसमें कि कई डेमोक्रेसी जो है वो फासिज्म में बदल जाते हैं। फिर सेकेंड वेव आता है जिसमें कि इंडिया भी आजाद आजाद होता है डीकोलोनाइजेशन का वर्ल्ड वॉर टू के बाद। और फिर एक सेकेंड रिवर्स वेव आता है जिसमें अफ्रीका और एशिया में एक ऑथोरिटेरियनिज्म की चलती है, जो डेमोक्रेसी थे जो नए नए बने थे वो सब ऑथोरिटेरियन के ग्रिप में चले जाते हैं। फिर थर्ड वेव आता है जो कि 1974 से अभी भी चल रहा है, डेमोक्रेटाइजेशन बढ़ रहा है। विच, ये इस बुक में है सैमुअल हंटिंगटन की, which country is a failed state, इस टाइप का क्वेश्चन था और उसमें शायद सियारा लियोन था। लोग कह रहे हैं सियारा लियोन तो ये डिस्प्यूटेड है कि इसको माना भी जाए कि नहीं फेल्ड स्टेट, लेकिन कई थिंकर में ये कहा है कि सोमालिया, येमेन, साउथ सूडान और सीरिया ये सब तो फेल्ड स्टेट आज के आज के डेट में। फेल्ड स्टेट किसको कहते हैं? एक ऐसा स्टेट जो अपने टेरिटरी में effectively law and order maintain नहीं कर पा रहा है, जहां एक कोई इफेक्टिव गवर्नमेंट नहीं है, लोगों को पता ही नहीं है कि किसके हाथ में कंट्रोल कमांड है, failed state. Who gave constructive conflict theory? ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत ही आसान क्वेश्चन है, Mary Parker Follett. Creative administration, dynamic administration, ये सब बुक इन्होंने लिखा है। Which amendment was brought to undo Golaknath judgment? ये मॉडरेट लेवल क्वेश्चन है क्योंकि ये बहुत फेमस जजमेंट है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया, 1967 में शायद आती है, चेक कर लीजिएगा, जिसमें उन्होंने ये कह दिया कि पार्लियामेंट को फंडामेंटल राइट अमेंड करने का राइट ही नहीं है, क्योंकि जो आर्टिकल 13(2 है उसमें बात की जाती है कि कोई भी यदि लॉ बनता है वो फंडामेंटल राइट को इन्फ्रिंज करता है तो वो इनवैलिड हो जाएगा। तो यहाँ पे ये था इशू कॉन्स्टिट्यूशनल कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है वो क्या लॉ मानी जाएगी एज पर आर्टिकल 13(2 कि नहीं? तो इन्होंने कहा नहीं, उसको लॉ माना जाएगा और कोई भी अमेंडमेंट यदि फंडामेंटल राइट को इन्फ्रिंज करता है तो वो खत्म कर दिया जाएगा। उसको एक तरह से बाईपास करने के लिए या टैकल करने के लिए जो है काउंटर करने के लिए गवर्नमेंट, इंदिरा गांधी गवर्नमेंट 1971 में ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट लाती है। आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें क्या था, दो दो मेन बातें थी और इसमें जो एक सेकंड बात उतनी ही इंपॉर्टेंट थी, एक तो ये था कि पार्लियामेंट को कोई रोक टोक नहीं है, आर्टिकल 368 की तरह कोई भी जो है वो फंडामेंटल राइट को भी अमेंड कर सकती है, वो लॉ नहीं माना जाएगा। और दूसरा ये था कि it made compulsory for the president to give assent to the constitutional amendment bill passed by both house of parliament. उसके पहले जो है इवन अमेंडमेंट बिल भी यदि पास हो जाए तो प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट कर सकता था, लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद उसके हाथ बांध दिए गए। अब वो अमेंडमेंट बिल यदि पास हो जाए दोनों पार्लियामेंट के हाउसेस से तो उसको वो एसेंट देना ही होगा, उसको अप्रूव करना ही होगा प्रेसिडेंट को। आइए 35 देखिए, स्टेटमेंट 1 है, India's economic post liberalisation was not on par, at par होगा with that of ex communist state in Eastern Europe. ये बिल्कुल गलत है। ये तो एक्स कम्युनिस्ट स्टेट जो है बुल्गारिया, हंगरी, चेकोस्लोवाकिया, ये सब तो बेचारे इतने गरीब हो चुके थे 1991 सब में गैरेज सेल वहां हो रहा था, उसके कंपैरिजन में इंडिया बहुत अच्छा प्रोग्रेस कर रहा था, इसलिए ये रॉन्ग है स्टेटमेंट। लेकिन स्टेटमेंट 2 जो है वो सही है। इंडियाज इकोनॉमिक ग्रोथ, यदि हम जीडीपी ग्रोथ देखें तो वो उतना ही हाई था जितना कि चाइना का 2010 सब में। ये बहुत ही हम लोग का बड़ी बात थी, मतलब फर्स्ट टाइम हम लोग 10% से अधिक का ग्रोथ कर रहे थे, तो ये स्टेटमेंट सही है। तो इसमें जाएगा statement 1 is incorrect but statement 2 is correct. 36 number question देखिए, modern nation state came into existence by ending. ये वेस्टफेलियन ट्रीटी की बात ये कर रहे हैं, वेस्टफेलिया ट्रीटी। ये ट्रीटी से ही जो है मॉडर्न नेशन स्टेट की परिकल्पना मूर्त रूप लेती है, सॉवरेंटी का कॉन्सेप्ट जो है वो रियलाइज होता है और मॉडर्न जो इंटरनेशनल स्टेट सिस्टम है उसकी भी आगाज या शुरुआत होती है। और ये सब हुआ था, एक वॉर हुई थी यूरोप में, थर्टी ईयर वॉर बोलते हैं। काफ़ी सारे वहाँ के जो राजा रजवाड़े थे उस समय के एम्पायर्स, वो लड़ाई कर रहे थे, Spanish empire and Dutch empire and Habsburg empire and all. तो उनकी लड़ाई थी, वो एंड हुई थी 1648 में, संधि हुई, वेस्टफेलियन ट्रीटी कहते हैं। इन विच ईयर सिटीजन, तो ये मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है, मेरे स्टूडेंट जरूर जानते होंगे। In which year citizen charter was implemented United Kingdom, easy question. John Major prime minister थे 1991 में। तो इसमें क्यों ना सब कुछ जान लीजिए सिटीजन चार्टर के बारे में जो एग्जाम में पूछा जाता है। इंडिया में इंप्लीमेंट होता है 1997 में, बाकी भी इसके बारे में पढ़ लीजिए। Which is not correctly matched, 38 Lord Curzon, कुछ इस टाइप का स्टूडेंट ने बोला तो मैंने जस्ट इसको बना दिया, ये इसको मत समझिए कि ये सही ऑप्शन है। लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड रिपन, इन सब उन्होंने कहा कि ये सब आए थे, उनके बारे में कुछ कुछ कहा गया था। तो जो उनके बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है मैंने दे दिया है। Lord Curzon partition of Bengal के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। लॉर्ड रिपन को father of local self government कहा जाता है। वॉरेन हेस्टिंग्स ने इंडिया में ऑफिस ऑफ कलेक्टर शुरू किया था। यहाँ याद रखिएगा कि वॉरेन हेस्टिंग्स पे इम्पीचमेंट मोशन लाया गया था इंग्लैंड के पार्लियामेंट में, और लाने वाले कौन थे? Yes, Edmund Burke, the conservative thinker. Lord Wellesley नहीं थे परमानेंट सेटलमेंट, ये थे लॉर्ड कॉर्नवालिस, कॉर्नवालिस। तो ये मैंने गलत कर दिया है जानबूझ के। रिफ्यूजी कन्वेंशन कब हुआ था ये पूछा गया था 1951 जिनेवा में। याद रखिए कि इंडिया ने इसको साइन नहीं किया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, उससे एक क्वेश्चन आपके आगे इसमें आया भी है। ये यहाँ पे जो क्वेश्चन 40 नंबर है ये थोड़ा डिफिकल्ट इसलिए बन जाता है, लेकिन मैंने हमेशा कहा है कि ये आपको देखना चाहिए यूएन की जो चार्टर है उसके चैप्टर आर्टिकल किसमें क्या है थोड़ा देख लीजिए। इसमें ये लिखा है कि under chapter 7 UNSC can interfere, yes मतलब फोर्स से इंटरफेयर कर सकते हैं, बाय फोर्स पीस लाया जा सकता है। United Nation General Assembly can resolve can revoke sanctions, ये भी सही है। Under article 41 of UN charter sanction can be imposed, ये भी सही है। तो ये सब सही। अब कौन सा गलत है, इसमें कुछ गलत होगा। UN peace keeping mission is considered chapter six and half, इसको रट लीजिए क्योंकि चैप्टर 6 में ये है कि बाय पैसिफिक मीन, बिना मतलब फोर्स इन्फोर्स किए हुए पीस लाने की कोशिश की जाएगी यूनाइटेड नेशन के द्वारा। चैप्टर 7 में लिखा है कि यदि पैसिफिक मीन से पीस ना आए तो यूनाइटेड नेशन जो है वो अपनी आर्मी भी भेज सकती है, मतलब पुलिस भेज सकती है। और सिक्स एंड हाफ जो है उसको यूएन पीस कीपिंग मिशन जो इंटरवेंशन है यूएन का उसको कहा जाता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि यूनाइटेड नेशन चार्टर में कहीं पीस कीपिंग मिशन की बात ही नहीं थी। बाद में ये इवॉल्व हुआ कि एक पीस कीपिंग मिशन भेजा जाएगा। अब एक तरफ वो पुलिस भी है, ब्लू हेलमेट पहनते हैं, उनको ब्लू हेलमेट भी कहा जाता है, और दूसरी तरफ वो पीस कीपर भी कहलाते हैं। तो ये जो पीस और मिलिट्री का मिला जुला रूप, इसलिए चैप्टर सिक्स एंड चैप्टर सेवन के बीच की बात इसको डैग हैमरस्कोल्ड जो सेकंड यूएन जनरल सेक्रेटरी, तो उन्होंने ऐसा कहा था। ये भी पूछा जाता है किसने कहा था। द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट, मतलब कि यदि कहीं पे मान लीजिए कि जेनोसाइड हो रहा है रवांडा में, तो हम इंतजार नहीं करेंगे, यूनाइटेड नेशन जो है इंटरवीन करेगी, चाहे नेशनल सॉवरेनिटी भी आहत क्यों ना हो, इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट करते हैं। ये भी कहीं यूएन चार्टर में लिखा हुआ नहीं है। तो ये दोनों जो यूएन के अभी एक दो बहुत इंपॉर्टेंट इंटरवेंशंस हैं, एक पीस कीपिंग मिशन और दूसरा रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट, ये कहीं यूएन चार्टर में है नहीं, वो इवॉल्व हुआ है। Which is not matched correctly. अब यहाँ पे देखिए जो इंडिया के फेडरलिज्म पे जो कमेंट है, तो पॉल एप्पल बाय के अनुसार ये एक्सट्रीमली फेडरल है, केसी वेयर के अनुसार ये क्वाजाई फेडरल है, मतलब आधा अधूरा फेडरल है, मॉरिस जॉन्स के अनुसार ये बार्गेनिंग फेडरलिज्म है। बार्गेनिंग फेडरलिज्म का मतलब समझते हैं ना, मतलब उन्होंने ये कहा था कि एक तरह का, जैसे अभी भी आप देख सकते हैं बार्गेनिंग फेडरलिज्म, जो जो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं वो इसको अडॉप्ट करते हैं। वो कहते हैं कि भाई बीजेपी सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप मुझे स्टेट को ये स्पेशल प्रिविलेज दे दो, फंड दे दो, ये प्रोग्राम दे दो, मनी दे दो, और हम आपको सपोर्ट दे देंगे डिफरेंट इश्यूज पे, आर्टिकल 370 हटाने या किसी पे। केसीआर भी ये काम करते रहे थे। तो इस तरह का बार्गेन जब स्टेट सेंटर के साथ करती है कि तुम मुझे, उसको क्विड प्रो क्यों कह सकते हैं, तुम मुझे फंड दो मैं तुम्हें सपोर्ट देता हूं, तो इसको जो है बार्गेनिंग फेडरलिज्म उन्होंने नाम दिया था। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जो है सर आइवर जेनिंग ने नहीं कहा है, ये गलत है, इसलिए मैंने इसको जानबूझ कर दिया है। इसको कहने वाले थे ग्रैनविल ऑस्टिन। ग्रैनविल ऑस्टिन जो है एक तरह के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पितामह माने सकते हैं बुक के, जिन्होंने लिखा था Indian constitution the corner stone of nation. 42 देखिए, which book essay is not written by Gandhi ji. ये तो अलग तरह से पूछा गया होगा, मैंने कुछ हिंद स्वराज और था तो इनके सारे जो बुक ऐसे मैंने यहाँ दे दिए हैं, तो देख लीजिए ये सभी हैं। उसमें से शायद हिंद स्वराज पूछा गया था कि कौन सा लिखा है, बहुत आसान क्वेश्चन था। On which of these Gandhi and Tagore had no difference, इसे भी क्वेश्चन पूछी गई थी, ऑप्शन तो मैंने बनाया है, तो इनका जो डिफरेंस था वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पे था, खादी और चरखा पे जो फोकस था उसको टैगोर नहीं मानते हैं, मॉडर्न टेक्नोलॉजी को जो रिजेक्ट करते हैं गांधी जी वो भी टैगोर उससे इत्तेफाक नहीं रखते हैं, नेशनलिज्म पे भी दोनों के बहुत अलग अलग व्यू हैं, लेकिन रूरल डेवलपमेंट पे कोई डिस्प्यूट नहीं है। Which of these view cannot be associated with right wing ideology. अभी पूरे दुनिया में राइट विंग आइडियोलॉजी काफ़ी ज़्यादा जो है वो पॉपुलर हो रहा है, इवन इंडिया में भी बीजेपी उसको वाहन करती है, अमेरिका में जो ट्रंप जो है वो हैं, जो जोसे बोलनेरो जो बोल्सोनारो जो हार गए हैं ब्राज़ील में, वो भी उसको डिनोट करते हैं। अर्जेंटीना में जो अभी प्रेसिडेंट बने हैं, मैं नाम भूल रहा हूँ, शायद मिलर कुछ करके हैं, वो भी कंजर्वेटिव माने जाते हैं। इंग्लैंड में कंजर्वेटिव पार्टी रूल कर रही है, क्रिश्चियन डेमोक्रेट जो है जर्मनी में रूल करते हैं। तो पूरे दुनिया में ही जो है कंजर्वेटिव पार्टी या राइट विंग पार्टी जो है वो ज़्यादा आगे हैं। तो उनकी आइडियोलॉजी पे ये क्वेश्चन है। तो इनका जनरल रेफरेंस जो है establish social norm and tradition के प्रति रहता है, मतलब जो हमारा पुरानी परंपरा है उसको बचाए रखना। General support opening up market, मतलब मार्केट को ओपन करो, स्टेट थोड़ा पीछे रहे, लिबरलाइजेशन की तरफ रहता है इकोनॉमिकली। अपोज इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन नहीं है ये, support economic liberalisation. They promote a strong sense of national identity and pride, nationalism भी इसका एक पार्ट है, और emphasize individual freedom, autonomy and personal responsibility भी इसका एक पार्ट है। Who is the author of the book Management Task Responsibility Practice? इसमें चार ऑप्शन थे, सही है पीटर ड्रकर। ये सब मीडियम लेवल के क्वेश्चन है, ये भी मीडियम लेवल के क्वेश्चन है, ये तो इजी कहे जा सकते हैं। Which of these is not correct about Gandhian thought on on Satyagraha? ये भी मैंने बनाया है, कुछ अलग टाइप के होंगे, उनके नॉन वायलेंस पे भी कुछ स्टेटमेंट थे। So using truth and non violence as weapons to achieve justice, याद कर लीजिए। Gandhi ji differentiated between active and passive Satyagraha. Yes, in his book Hind Swaraj Gandhi ji extensively discuss his philosophy of Satyagraha, ये सही है। Gandhi ji rejected all criticism criticism on the idea of Satyagraha and insisted on its absolute efficacy, ऐसा नहीं है। उन्होंने क्रिटिसिज्म को सुना और उन्होंने उसमें कोशिश भी की कि उसको जो है दूसरे दूसरे ढंग से प्रयास करें, अलग ढंग से उसको जो क्रिटिसिज्म को उन्होंने अपने स्ट्राइड में लिया। Which is not matched correctly, book author, dynamics of public administration, तो ये ये तो आसान नहीं होगा मैच करना, लेकिन इतना आसान इसलिए हो गया क्योंकि बाकी बुक जो है बहुत आसानी से इसके हर्बर्ट साइमन का एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर से वो मैच हो जाता था, human problem of industrial civilization Elton Mayo, और administrative reflection from World War Two Lander Urwick. ये ये बुक और ये दोनों बुक को याद कर लीजिए, अभी ये मौका है आपके पास। Who founded the Satyashodhak Samaj, ये सब बहुत ही लड्डू इजी क्वेश्चन है, ज्योतिबा फुले। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर एक अगेन एक क्वेश्चन आ जाता है इस बार, रमाबाई ने जो शारदा सदन खोला था 1889 में, रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद 1897 में, अभिनव भारत सावरकर 1904 में, टॉल्स्टॉय फार्म गांधी जी 1910 एंड बहिष्कृत हितकारिणी सभा 19। ये सब आसान नहीं होता, इसलिए मैं इसको मॉडरेट टू डिफिकल्ट कहता हूँ। ये सब बहुत ही रोट लर्निंग का क्वेश्चन है। Arrange chronologically India joining these international organization, again एक क्रोनोलॉजी पे आता है, ये थोड़ा आसान हो सकता है। नैम के हम फाउंडर मेंबर हैं 1961, यूएन के फाउंडर मेंबर हैं 1945, जी ट्वेंटी के फाउंडर मेंबर हैं 1999 और जी सेवेंटी सेवन के भी फाउंडर मेंबर। तो, तो एक तरह से क्वेश्चन हो जाता है कि ये चार ऑर्गेनाइजेशन को क्रोनोलॉजिकली सजाएं।
Which quote is not attributed to Gandhi ji, ये मैंने जस्ट अपने से चार कोट दे दिया है आपके फायदे के लिए कि ये वीडियो यदि आप देख रहे हैं, कुछ और कोट होगा, मैं पढ़ भी नहीं रहा हूँ इसमें से। ये कोट जो है वो गांधी जी का नहीं होकर अंबेडकर का है। I measure the progress of a community by the degree of progress which women have achieved, Ambedkar, बाकी गांधी जी का है। Which is not matched correctly, organisation establishment year, तो दूसरा क्वेश्चन ऐसा है, आसियान 1967 में, यह सही है, एससीओ 1999 में, ब्रिक, पहले ब्रिक जो है बनती है 2001 में, फिर बाद में ब्रिक्स 2010 में हो जाती है साउथ अफ्रीका के जुड़ने पे। तो शायद मैं यहाँ एससीओ जो है वो रॉन्ग दे रहा हूँ, ये थोड़ा चेक कर लीजिएगा, एससीओ 2001 में है, चेक कर लीजिएगा, मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूँ। और जी सेवन, जी सेवन जो है 1975 सही है। Which is not correct about the provisions of 73rd constitutional amendment, ये भी मैं ऑप्शन अपने से दे रहा हूँ, इस टाइप का कुछ पूछा गया था, तो ये सब सही है। 33% रिजर्वेशन वुमेन के लिए है, schedule tribe and schedule caste के लिए भी जो है वो उनके प्रपोर्शन, जो पॉपुलेशन के में जो उनका प्रपोर्शन उसके बेसिस पर रिजर्वेशन है। रिजर्वेशन रोटेशनल होता है, मतलब हर बार कंस्टिट्यूएंसी रोटेट होती जाएगी। There is a provision for reservation of OBC, ऐसा कुछ नहीं है, उसके लिए ट्रिपल टेस्ट क्राइटेरिया है। तो यदि उसको एक स्टेट पूरा करती है तो फिर वो ओबीसी को भी रिजर्वेशन दे सकती है, जैसे एमपी और यूपी दे रहे हैं। In his essay, The Poverty of Indian Political Theory, Bhikhu Parekh stated that Indian political thinker could not theorize on many important issues, which is not one of them. ये बिल्कुल डिफिकल्ट क्वेश्चन है। ये एक आर्टिकल उन्होंने लिखा था, पोवर्टी ऑफ, यहाँ दिया हुआ भी है, poverty of Indian political theory, उसमें उन्होंने लिखा था कि इंडियन पॉलिटिकल थिंकर खास करके पोस्ट इंडिपेंडेंस के social justice, secularism, legitimacy, political obligation, इन सब पे कोई अच्छा थ्योरी नहीं लिख पाए, लेकिन इस पे काफ़ी उन्होंने काम किया है, लाइक हाबरमास हो चाहे ग्राम्शी हो, उन पर उन्होंने काफ़ी उनके उनके थ्योरी को एनालाइज करने की कोशिश की, तो इसको छोड़ के बाकी पे काम नहीं कर पाए। डिफिकल्ट, ये easy. Which is not matched correctly, multiculturalism, इस अब मैंने क्वेश्चन बनाया है लेकिन इस टाइप का पूछा गया था, मल्टीकल्चरलिज्म डिफरेंशिएटेड राइट को प्रमोट करता है, लिबरलिज्म लिमिटेड स्टेट को, लिबरल नेशनलिज्म, इंटरनेशनलिज्म मैंने खुद अपने से लिखा, इस टाइप का कुछ आया नहीं होगा। Communitarianism equal equality over liberty नहीं होता है, क्योंकि कम्युनिटेरियनिज्म जो है वो लिबरलिज्म की ही एक धारा है, इसको समझना चाहिए, लिबरल कम्युनिटेरियनिज्म कह सकते हैं। वो ऑफ कोर्स कम्युनिटी को प्रेशर देते हैं और ये एक्सपेक्ट करते हैं कि स्टेट जो है वो नर्चर करेगा कम्युनिटी को। ये भी मानते हैं कि ब्रूट इंडिविजुअलिज्म या पॉजिटिव इंडिविजुअलिज्म नहीं होनी चाहिए। एक इंडिविजुअल जो है वो एक सोशल एनिमल होने के चलते एम्बेडेड होता है अपने कम्युनिटी में, तो उसकी जो सोच जो है या उसका जो सेल्फ है वो खुद ही कंस्टिट्यूटेड होता है कम्युनिटी के इथोस थॉट से। इस टाइप की बातें वो करते हैं, जो खास करके चार्ल्स टेलर हैं या एलिस्टर मैकलेंटायर हैं, माइकल सैंडल हैं, ये जितने भी चार जो मेन हमेशा हम लोग कहते हैं।
माइकल वॉल्जर एंड ऑल, ये सब कम्युनिटेरियनिज्म है, लेकिन वो है लिबरल। तो कोई भी लिबरल जो धारा होगी वो लिबर्टी को ऊपर रखेगी इक्वलिटी, ना कि इक्वलिटी को लिबर्टी के ऊपर, तो ये गलत है। Who is related with piece rate system, motion study, a fair day's pay for a fair day's work, ये पूछा गया था इस टाइप का क्वेश्चन। तो ये फ्रेडरिक टेलर अगेन दूसरी बार आते हैं। जन सुनवाई किस संस्था के द्वारा डेवलप किया गया था? तो मजदूर किसान शक्ति संगठन, जिन्होंने राजस्थान में जन सुनवाई करके शुरुआत की थी आरटीआई मूवमेंट की, और बाद में आरटीआई एक्ट लाया गया। थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। Dash believe in development of economy of a nation due to democracy. अब ये इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। तो dash believe in development of economy of a nation due to democracy, मतलब कहने का मतलब है कि डेमोक्रेसी होगा तो वहां इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगा। इस टाइप का सोचने वाले डिपेंडेंसी थ्योरीज तो हो नहीं सकते, वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी तो डिपेंडेंसी से ही निकलता है, नियो मार्क्सिस्ट कभी ऐसा नहीं सोचेंगे। तो एक ही बच जाता है ट्रेडिशनल मॉडर्नाइजेशन थ्योरी जो अमेरिका में सिक्सटी सेवेंटी में निकली, वो ऐसा मानेंगे कि डेमोक्रेसी लाओ तो डेवलपमेंट होगा। When elites led the democratization it is called, जो जो शुम्पीटर ने जिस टाइप का डेमोक्रेसी की कल्पना की, जो इलीट थ्योरी को कहते हैं, इलीट लीड करते हैं डेमोक्रेसी को, इंडिया में भी यही हुआ। इसको टॉप डाउन अप्रोच आप कह सकते हैं, टॉप डाउन डेमोक्रेटाइजेशन। नीचे में कुछ पता ही नहीं कि डेमोक्रेसी क्या होती है, ऊपर से लाया जाता है। बुक एंड ऑथर मैच करना था, प्रिजन नोटबुक ग्रामस्ची, उसी से क्रैक हो जाता था, इसलिए इसलिए स्टूडेंट को याद नहीं रहा। लेकिन ये भी कुछ स्टूडेंट याद कर पाए कि एक दूसरा था Protestant ethics and spirit of capitalism Max Weber, और दो पता नहीं क्या था। Which of these is not related to John Rawls? ये सब बहुत ही आसान क्वेश्चन था। Theory of justice, justice as fairness, veil of ignorance, class in itself तो होगा नहीं। Which is not match correctly, universal franchisee, इस टाइप का कुछ था, मैंने इसको बनाया है। यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी इक्वलिटी को दर्शाता है। अल्टरनेट वोट सिस्टम डेफिनेटली था, ये एक रैंक ऑर्डर्ड वोटिंग होती है, मतलब उसमें आप क्या करते हैं, मान लीजिए कैंडिडेट है ए बी सी और आप वोटर हैं, तीन वोटर है, तो वोटर है वन टू थ्री मान लीजिए, तो ये इसको रैंक कर रहा है वन टू थ्री, ये इसको रैंक कर रहा है टू थ्री वन, ये इसको रैंक कर रहा है थ्री टू थ्री वन टू, इस तरह से। तो अब फिर उसका काउंटिंग होती है, अल्टरनेट वोटिंग में प्रेफरेंशियल वोटिंग भी कहते हैं। काउंटिंग होगी और सबका पहले फर्स्ट प्रेफरेंस लिया जाएगा, इसको एक मिला, इसको एक मिला, एक मिला, इस तरह से। यदि फर्स्ट काउंट में ही, यदि फर्स्ट प्रेफरेंस वोटिंग में ही कोई 51% ले आए तो विनर हो जाएगा, नहीं तो जो सबसे कम फर्स्ट प्रेफरेंस वोट है उसको एलिमिनेट कर दिया जाएगा और उसके सेकंड प्रेफरेंस को ट्रांसफर कर दिया जाएगा फर्स्ट प्रेफरेंस मानते हुए जिसको भी दिया गया। इस तरह से तब तक किया जाएगा जब तक कि कोई 51% ना ले। Alternate vote. Block vote system जो है एफपीटीपी को ही कहते हैं, फर्स्ट पास द पोस्ट को। मेजोरिटेरियन वोट ऐसा वोटिंग होता है जिसमें किसी भी तरह से मेजोरिटी जो ले आए वो वो जीत गया, इसको मेजोरिटेरियनिज्म कहते हैं। एफपीटीपी भी मेजोरिटेरियनिज्म है और ये अल्टरनेट वोटिंग भी एक तरह से मेजोरिटेरियनिज्म है। एसटीवी जो है मेजोरिटेरियन वोटिंग नहीं है, ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है, इसलिए ये ऑड वन आउट है।
Which is correct? India was among the first to establish diplomatic relation with European Economic Community, ये सही है। EU is the member of General Assembly, सही नहीं है, ये परमानेंट ऑब्जर्वर है। EU is one of the greatest FDI source of India, ये सही है। EU is full member of G twenty, ये भी सही है। चौसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, chronologically arrange these administrative thinkers. तो इसमें थोड़ा कंफ्यूज आप कर सकते हैं, लेकिन विल बॉय जो है वो सेकंड नंबर पे आएंगे। पर सबसे पहले मैक्स वेबर, तब विल बॉय, फिर उसके बाद एल्टन मायो और फिर डेविड ईस्टन। ये आप अरेंज कर सकते हैं, आसान है। Assertion India is a haven for refugee, ऐसा कुछ नहीं है, मैं नहीं मानता। India have no refugee law and not sign 1951 refugee convention, तो ये भी ये ये बिल्कुल सही है। इंडिया कोई मतलब कि 1951 का रिफ्यूजी कन्वेंशन साइन नहीं किया, डेफिनेटली सही है। कोई रिफ्यूजी लॉ नहीं है, थोड़ा सा वेक स्टेटमेंट है, लेकिन इस तरह का कोई इंटरनेशनल रिफ्यूजी को लेने का कोई लॉ इंडिया ने नहीं बनाया है। तो ये तो वन जो है इनकरेक्ट है, one is false and R is true. Who is not a feminist thinker, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मार्था नॉसबॉम मानी जाती है feminist, Judith Butler gender trouble याद कीजिए, कैरोल पैटमैन भी फेमिनिस्ट हैं जो पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी की बात करती है। सुजान स्ट्रेन पॉलिटिकल इकोनॉमी पे काफ़ी लिख रही लिखती रही हैं। इन्होंने retreat of the state and casino capitalism ये सब बुक लिखा है, लेकिन ये फेमिनिस्ट नहीं मानी जाती। मार्क्स हिस्टोरिकल मेटेरियलिज्म की जो क्रोनोलॉजी वो पूछा गया था, बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि सबसे पहले वो एक स्टेटलेस सोसाइटी देखते हैं, ट्राइबल सोसाइटी कह लीजिए, उसके बाद फिर मास्टर स्लेव जो इन्होंने नहीं दिया है, फिर फेडरल स्टेट आता है, बोर्जुआजी स्टेट आता है, इसको कैपिटलिज्म कह सकते हैं, फिर वर्कर का रिवॉल्यूशन होगा और बाद में प्रोलेटेरिएट स्टेट पावर होगा, डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट। 68 में मैच करने आया है, इस टाइप का आया था, मैंने बनाया है इसको, chemical weapon convention, biological weapon convention, NPT and Basel convention on waste है शायद, वेस्ट को डिस्पोज करने का। तो देख लीजिए मैंने मैच किया हुआ है, इसको याद कर लीजिए, ये आया था इस तरह का, लेकिन इसी तरह से नहीं फ्रेम्ड। 69 देखिए, which is not matched correctly, book author the plea for reconstruction of Indian polity, JP ने लिखा है, aspect of socialist party, socialist I N Roy ने लिखा है, माई एक्सपेरिमेंट विद गांधी जी ने, और तो इसमें से सभी जो है मैच्ड, कौन करेक्टली नहीं, शायद एस्पेक्ट ऑफ सोशलिस्ट पार्टी ये नहीं मैच्ड है, ये लोहिया ने लिखा है मेरे अनुसार से। थोड़ा मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ क्योंकि एक दो एक कल मैंने पढ़ा था, लेकिन यस लोहिया है तो चेक कर लीजिएगा। तो इस तरह का कुछ आया था, मैंने मैंने बनाया, ध्यान रखिएगा कि आप मत सोचिएगा इतने अच्छे से किसी ने रिकॉल कर लिया है, कुछ आधा अधूरा मैंने फ्लेश आउट किया है। Which is not correct regarding Frederick's prismatic society, इसमें भी मैंने ऑप्शन जो है बनाया है। Transition from industrial to agrarian नहीं होगा, उल्टा एग्रेरियन टू इंडस्ट्रियल होगा। फॉर्मलिज्म, हेट्रोजेनिटी, डेवलपिंग सोसाइटी, ये सब तो मैंने बनाया है। Who define interest in terms of power, Morgenthau, कुछ लैंग्वेज अलग था लेकिन इसी टाइप का था।
72 देखिए, in which round table conference Ambedkar demanded for separate electorate for Dalits. ये सेकेंड राउंड टेबल, इससे रिलेटेड एक इंफॉर्मेशन जान लीजिए कि अंबेडकर ने तीनों ही राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस अटेंड किया, जबकि गांधी जी ने केवल सेकेंड किया था। As per Aristotle, due to popular government in democracy, due to popular government in democracy, people will follow demagogue. Demo, क्योंकि वो डेमोक्रेसी को अच्छा नहीं मानते थे, डेमोगॉग उनका ये कहना था ऐसा लीडर होता है जो इमोशनल बात करके लोगों को भरमाता है और उसके वोट को लेता है, तो वो डेमोगेग के चक्कर में पड़ जाते हैं। ताजिकिस्तान किस टाइप का पॉलिटिकल सिस्टम है? तो प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक है। प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक वो जहां पे कि प्रेसिडेंट रूल करता है लेकिन जनता के द्वारा चुना जाता है। 75 नंबर क्वेश्चन देखिए, which is correct about women reservation bill under 106th constitutional amendment, 128th amendment bill. I don't know क्यों अमेंडमेंट बिल को देते हैं ये लोग, कुछ मिसप्रिंटिंग इसमें था, कई स्टूडेंट 108th कहते हैं, I don't know, जबकि 106th अमेंडमेंट था ये। तो इसके बारे में सब कुछ मैंने यहाँ पे दे दिया है कि इसमें जो है वन थर्ड रिजर्वेशन लोकसभा में ओनली था, मतलब राज्यसभा में नहीं था। One third reservation legislative assembly में था, लेजिस्लेटिव काउंसिल में नहीं है। रिजर्वेशन पंद्रह साल में टर्मिनेट कर जाएगा, ये भी लिखा हुआ है। वन थर्ड रिजर्वेशन जो है लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ दिल्ली में था, पुडुचेरी में नहीं था, ध्यान रखिए, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। इसने आर्टिकल 239 ए ए को अमेंड किया जिससे कि दिल्ली में दिया जा सके, ये सही है। और इसने तीन आर्टिकल इंसर्ट किए, thirty three, three thirty A, three thirty two A and three thirty four A. ये सब बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ये सबको पढ़ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। According to Atul Kohli, idea of pro business and pro market intervention 1980, ये कॉमन सेंसिकल क्वेश्चन है। चूंकि ये लिबरलाइजेशन की बात करते हैं, ऑफकोर्स 1991 के पहले राजीव गांधी और इंदिरा गांधी के टाइम में, तो ये कहते हैं कि प्रो बिजनेस और प्रो मार्केट इंटरवेंशन का मतलब होता है pro business mean supporting the already established player, no, जो न्यू प्लेयर है। Pro market mean supporting new entrant, pro business mean supporting new entrant, pro market mean supporting established market player नहीं। तो इस तरह के मैं कुछ चुनने निकले आया था, ये सब इन्होंने लिखा था state and poverty in India, Atul Kohli. कुछ और क्वेश्चन जो कि मेरे स्टूडेंट ने रिकॉल किया लेकिन ठीक से रिकॉल नहीं है। कुछ ने कहा कि प्लुरलिस्टिक डेमोक्रेसी पे कुछ आया था। प्लुरलिस्टिक डेमोक्रेसी मतलब ये होता है जिसको पॉलीआर्ची भी रॉबर्ट डल ने कहा था, जहाँ पे कि स्टेट ही केवल एक सार्वभौम सत्ता को नहीं वहन करती है, बल्कि सॉवरेंटी बहुत डिवाइडेड होती है डिफरेंट कम्युनिटीज, डिफरेंट ग्रुप्स में। देन 78 नंबर क्वेश्चन हो सकता है thinkers not associated with deliberative democracy. तो कौन कौन थिंकर हैं एसोसिएटेड, देखिए Jurgen Habermas, Amy Gutmann, Daniel Thompson, Joshua Cohen, Jane Mansbridge and many other, David Miller और कई, कई सारे हैं। आईसीटी बेस्ड ई गवर्नेंस पे कुछ क्वेश्चन था। भीखू पारेख पे दूसरा क्वेश्चन था कि उनका ह्यूमन नेचर के बारे में क्या सही नहीं है। तो उन्होंने जो ह्यूमन नेचर पे अपनी थीसिस दी है उसमें वो मोनिज्म को नकारते हैं। मोनिज्म मतलब कि मतलब हर जगह ह्यूमन जो है एक जैसे नेचर के होंगे, ह्यूमन के नेचर को हम जो है एक करेक्टरिस्टिक से डिफाइन कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। कल्चरलिज्म को भी वैसे नकारते हैं कि हर जगह कल्चर डिफाइन करेगा इंडिविजुअल कैसे, मतलब तो पता लगेगा कि ह्यूमन में कोई एका है ही नहीं, हम एक रेस है ही नहीं हम। तो इन दोनों का मिला जुला रूप होता है। Dialectical interplay between nature and culture होता है, मतलब कि नेचर के तौर पे हम सब ह्यूमन एक हैं, कल्चर के तौर पे हम ह्यूमन अलग अलग हैं, ये दोनों में खिंचाव होता है, उससे जो है हम ह्यूमन के नेचर को जान सकते हैं। दोनों ही एजेंसी काम करती है, nature and culture, moral agency and responsibility individual. Party system की डेफिनेशन जो कि बहुत आसान हो सकती है, इस पर भी क्वेश्चन था। तो सॉरी मैंने कुछ 85 का दिया था, 81 क्वेश्चन जो है आप देख सकते हैं रिकॉर्ड था, और दो जो है पैसेज टाइप के क्वेश्चन थे। तो दो जो पैसेज टाइप के क्वेश्चन थे वो उसमें से एक था सिविल सोसाइटी पे और दूसरी थी जी ट्वेंटी पे। तो ये भी लिख देता हूँ जी ट्वेंटी और सिविल सोसाइटी के इवोल्यूशन पे जो है दो पैसेज थे, ऐसा मेरे स्टूडेंट का कहना है। दस क्वेश्चन इस पे थे। तो आप देख सकते हैं कि लगभग 90 से ज़्यादा क्वेश्चन मेरे स्टूडेंट्स ने रिकॉल किया। Thank you very much all students जिन्होंने भी रिकॉल किया, एंड कंग्रेचुलेसन जिन्होंने स्पेशल प्राइज जीता, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। और एक बार फिर से आप लोग को याद दिला रहे हैं कि यदि आप CUET PG दे रहे हैं तब तो आप डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए, लेकिन जैसा मैंने बताया क्यूरियसली आपको सुन के लगेगा कि सर ऐसा कह रहे हैं, लेकिन मैं आपको अच्छी सलाह दे रहा हूं कि यदि आप UGC NET जून साइकिल दे रहे हैं तब भी आप यदि इस बैच को ज्वाइन करते हैं तो आप फील करेंगे कि आपको कितना अच्छा लग रहा है और कितना फ़ायदा ये दे सकता है। तो यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अपना name and Telegram mobile number जो है इस ईमेल आईडी में भेजें, आपके आपको बताया जाएगा। इस तरीके से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और इस पेपर पे यदि आप कमेंट करना चाहें तो वेलकम, क्योंकि कई स्टूडेंट कहेंगे कि सर ये क्वेश्चन नहीं था, ये तो मुझे सुनना अच्छा लगेगा, आप इसको और फ्लेश आउट कीजिए। और फिर एक दिन जब ऑफिशियल आंसर की आएगी तो फिर हम लोग एक वीडियो लेके आएंगे। तब तक के लिए विदा।